नमस्कार, जय हिंद। कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करता हूं कि आप सभी लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, बढ़िया होंगे और अच्छे तरीके से अपनी पढ़ाई लिखाई को आगे बढ़ा रहे होंगे। साथियों, आज होली के बाद हम सभी की मुलाकात हो रही है और आशा करता हूं कि आप सभी के रंगों का त्यौहार बड़ा ही शानदार रहा होगा। क्योंकि आज की इस विशेष क्लास में हम सभी लोग डिस्कस करने चल रहे हैं एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक जिसका नाम है विटामिन। विटामिन एक ऐसा टॉपिक है जहां से हर एक परीक्षा में, हर एक एग्जामिनेशन में क्वेश्चन बना, बनता है और यहाँ से बनने वाले क्वेश्चन बहुत ही इम्पोर्टेंट होते हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण होते हैं। तो हम सभी लोग पूरी ईमानदारी से इस टॉपिक को पढ़ेंगे, अच्छे से पढ़ेंगे, यहाँ से बनने वाले हर एक प्रश्न पर संपूर्ण विचार विमर्श करेंगे। मैं आशा करता हूँ कि आप सभी का स्वास्थ्य बहुत अच्छा होगा। इस टॉपिक को एक बार आप सभी लोग पूरी ईमानदारी से पढ़ लेंगे तो जितने भी एग्ज़ाम देते हैं आप लोग एसएससी के सारे एग्जामिनेशन के लिए ये रामबाण होगा और यहाँ से बनने वाले हर एक प्रश्न आप बहुत ही शानदार तरीके से, बहुत ही आसानी के साथ अच्छे से याद कर लेंगे। प्रिय साथियों, आज के इस विशेष टॉपिक में विटामिन से बनने वाले हर एक पॉइंट पर चर्चा होगी। अगर विटामिन से बनने वाले हर एक पॉइंट की मैं बात करूं आप सभी से, जैसे कि ऐसा कौन सा विटामिन है जो पानी में घुल जाता है, ऐसा कौन सा विटामिन है जो धूप की उपस्थिति में बहुत तेज बनता है, हार्मोन विटामिन की संज्ञा किसको दी गई है, ऐसा कौन सा विटामिन है जिसे सुंदरता का विटामिन कहते हैं, वह कौन सा विटामिन है जिससे प्रजनन क्षमता बढ़ती है, वह कौन सा विटामिन है जो गर्म करने पर नष्ट हो जाता है, वह कौन सा विटामिन है जो हमारे शरीर में लगी हुई चोट यानी घाव भरता है। तो बहुत सारे प्रश्न बनते हैं विटामिन से। सबसे पहले बात करेंगे कि आखिर विटामिन क्या है, विटामिन कहते किसे हैं। देखो, हम सभी लोग जानते हैं हमारी बॉडी के अंदर, हमारे शरीर के अंदर बहुत सारे पोषक पदार्थ होते हैं और हमारी बॉडी के डेवलपमेंट के लिए, ग्रोथ के लिए, एनर्जी के लिए अलग-अलग प्रकार के पोषक पदार्थों की आवश्यकता होती है। तो आज हम लोग डिस्कस करेंगे आखिर विटामिन का क्या रोल है हमारी बॉडी के अंदर। तो आप सभी जानते होंगे, आप सभी पढ़ते हैं, कहते हैं कि विटामिन एक ऐसा पोषक पदार्थ है जो कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन कुछ मात्रा में, कुछ मात्रा में किसी में कोबाल्ट, किसी में जिंक भी होता है, से मिलकर बना होता है। लेकिन अगर देखा जाए तो प्रॉपरली हम यही कहते हैं कि विटामिन कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से बना हुआ सरल कार्बनिक यौगिक है। जितने भी विटामिन होते हैं उनमें से किसी भी विटामिन का निर्माण हमारे शरीर के अंदर नहीं होता। विटामिन को हमेशा हमें बाहर के भोज्य पदार्थों से, विटामिन को हमेशा हमें बाहर के खाद्य पदार्थों से ही प्राप्त करना पड़ता है, ये हमारे शरीर में नहीं बनता है। साथियों, अगर मैं बात करूं विटामिन की तो विटामिन हमको बाहर के खाद्य पदार्थों से मिलता है और सबसे बड़ी बात यह कि इसकी आवश्यकता बहुत कम मात्रा में होती है। जैसे कि अन्य जो पोषक पदार्थ हैं उनकी आवश्यकता 400 ग्राम, 80 ग्राम, 70 ग्राम ऐसे होती है, लेकिन प्रो लेकिन विटामिन एक ऐसा खाद्य पदार्थ जिसकी आवश्यकता हमको माइक्रोग्राम में होती है, मतलब मिलीग्राम में भी नहीं, माइक्रोग्राम में। कुछ विटामिन है जिनकी आवश्यकता माइक्रोग्राम में होती है, कुछ की आवश्यकता मिलीग्राम में होती है, एक आध की आवश्यकता ग्राम में होती है, वो भी एक ग्राम दो ग्राम ऐसे होती है। तो विटामिन की आवश्यकता बहुत कम मात्रा में होती है, लेकिन अगर इसकी इसी आवश्यकता की हम पूर्ति न कर पाएं तो हमारे तो हमारे शरीर में भयंकर रोगों का प्रवेश हो जाता है। तो कहीं न कहीं जो विटामिन है ये हमको रोग व्याधियों से सुरक्षित करती है, बचाती है। तो विटामिन को हम नाम देते हैं सहायक आधारीय आहार, रक्षात्मक खाद्य, प्रतिरक्षी आहार, ये सभी नाम हम देते हैं किसको? विटामिन को। ठीक है, तो विटामिन का निर्माण हमारी बॉडी में नहीं होता, इतना आप जान चुके हैं। आइए कुछ बातें हम लोग कर लेते हैं विटामिन के बारे में। तो साथियों, अगर मैं आप सभी से बात करूं विटामिन के बारे में, देखिए तो कहते हैं जो विटामिन है इनकी खोज सबसे पहले लूनिन साहब ने की थी, और विटामिन की खोज किसने दोस्त की है? लूनिन ने की है। और विटामिन का नामकरण किया था कैशमीर फंक साहब ने। तो नामकरण किया है कैशमीर फंक ने। कहते हैं कि विटामिन कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन युक्त क्या है? सरल कार्बनिक यौगिक। दोस्तों क्या होता है ये? यह होता है सरल कार्बनिक यौगिक। ओके, सरल कार्बनिक यौगिक होता है। कहते हैं कि इसका निर्माण हमारे शरीर में नहीं होता, मतलब विटामिन साथियों कोई भी हो इसका निर्माण हमारी बॉडी के अंदर नहीं होता। जो मैंने कहा वही बात देखिए बता रहा हूं यहां पर। कहते हैं कि हम इसे बाहर के खाद्य पदार्थों से प्राप्त करते हैं, यानी जो भी हम दाल खाएंगे, सब्जियां खाएंगे, दूध खाएंगे, अंडे, मछली, मांस खाएंगे, खमीर खाएंगे, चाव अनाज खाएंगे, तो इन सभी में हमको विटामिन मिलता है, मतलब बाहर से ही मिलता है। कह रहा है कि इसकी आवश्यकता बहुत माइन्यूट क्वांटिटी में, मतलब बहुत अल्प मात्रा में होती है।
ओके दोस्तों, कहते हैं कि इसकी आवश्यकता बहुत अल्प मात्रा में होती, परंतु इसकी कमी से घातक रोग, दोस्तों भयंकर लिखा है, इसको घातक पढ़ सकते हैं। कमी से दोस्तों क्या होता है, घातक रोग होता है, घातक बीमारियां हो जाती हैं, ठीक है ना। और इसीलिए इसको हम कहते हैं प्रतिरक्षी आहार, रक्षात्मक अवयव, उपापचयी नियंत्रक, और कहते हैं इसी को एक, एक नाम और देते हैं, वह कहते हैं सहायक आधारीय आहार। ये सहायक आधारीय आहार भी कहलाता है। ये पॉइंट भी अगर आप याद रखेंगे तो बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। सहायक आधारीय आहार इसको कहते हैं, सहायक आधारीय आहार भी इसी को बोला जाता है। ओके साथियों, देखिए तो यहां पर देखिए इतने पॉइंट आपने देख लिए हैं, तो इसी को हम सहायक आधारीय आहार भी कह देते हैं। ओके चलिए दोस्तों, अब आगे बढ़ेंगे हम सभी लोग और बात करेंगे विटामिन को कितने भागों में डिवाइड किया गया है। जहां तक देखा जाए वर्तमान समय में कुल जितने भी विटामिन खोजे गए हैं, लगभग छह विटामिन प्रमुखता से हमारी बॉडी के लिए आवश्यक होते हैं, A B C D E K। लेकिन इसमें जो डी है, जो आपका के है, जो आपका बी है, यह विटामिन कॉम्प्लेक्स फॉर्म में रहते हैं, मतलब इनमें B one, B two, B three ऐसा होता है, विटामिन के, के वन, के टू ऐसा दोस्तों ऐसा होता है। तो यहाँ पर देखें, अगर बात करें हम आप सभी से विटामिन्स के बारे में, तो कहते हैं साथियों यहाँ पर जो विटामिन्स होते हैं इसमें हम कहेंगे कि दो प्रकार के विटामिन फाइंड किए गए हैं। एक ऐसे विटामिन जो वाटर सोल्यूबल, जो पानी में घुल जाते हैं, तो पानी में घुल जाने वाले विटामिन्स को हम कहेंगे वाटर सोल्यूबल, यानी कि अगर इनको आप पानी के अंदर घोलोगे तो इस पानी के अंदर क्या होगा, ये घुल जाएंगे, इस पानी के अंदर ये पूरी तरह से घुल जाते हैं, तो इनको जल में घुलनशील कहा जाता है। तो अगर कोई विटामिन पानी के अंदर घुल जा रहा है तो आप खुद समझ सकते हैं, अगर कोई विटामिन पानी के अंदर घुल जा रहा है तो हमारी बॉडी में कुल लगभग पैंसठ से सत्तर परसेंट पानी है, तो विटामिन हम लेंगे वो पानी के अंदर घुल जाएगा और घुल करके प्रतिदिन पसीने से, पेशाब से बाहर निकल जाएगा। तो जो जल में घुलनशील विटामिन है उसकी आवश्यकता हमको प्रतिदिन डे बाय डे, मतलब पर डे इसको हमको खाना पड़ेगा। तो आवश्यकता इसको दिन प्रतिदिन होती है, ठीक है। अगर नहीं खाएंगे तो इसकी हमको कमी हो जाती है, ठीक है ना, क्योंकि ये जल में घुल करके विभिन्न माध्यमों से बाहर निकल जाता है। आगे वसा में घुलनशील, ये ऐसी विटामिन है जो वसा में नहीं घुलती है, जैसे वसा मतलब घी वगैरह हो गया, उसमें नहीं घुलेगी। तो जब वसा में नहीं घुलेगी तो वसा का संचय हमारी बॉडी में होता है, मतलब जो वसा है उसका स्टोरेज हमारी बॉडी के अंदर होता है। तो वसा का स्टोर कहाँ कहाँ होता है आप जान लीजिए, जैसे कि त्वचा के नीचे, जैसे कि लीवर के अंदर, तो तमाम जगहों पर वसा संचित रहती है। तो जब वसा का संचय, जब वसा का संचय हमारी बॉडी के अंदर हो सकता है, तो यह विटामिन भी उसी वसा के साथ, क्योंकि वसा में घुल जाती है और घुल करके वह हमारे पूरे बॉडी में संचित रहती है। ठीक साथियों, उसी प्रकार देखिए जैसे कि आ, अब इसकी आवश्यकता हमको पर डे क्यों नहीं होती है, क्योंकि वसा का संचय बॉडी के अंदर होता है। देखो कहते हैं कि अगर यह विटामिन, जैसे मान लीजिए विटामिन ए है, तो विटामिन ए है ये गाजर में होता है, आम में और पपीता में। जब समय इसका आता है इन फसलों का, हम खूब खा खाते हैं और खा करके इसका संचय कर लेते हैं। ओके दोस्तों, चलिए आगे बढ़ेंगे। अब यहां पर देखें विटामिन के कुछ केमिकल्स नेम पूछते हैं। जैसे दोस्तों पूछता कि किसका नाम होता है टोकोफेरॉल। टोकोफेरॉल किसका नाम दोस्तों, किसका नाम है, किसका दोस्तों नाम होता है फिलोक्विनोन। साथ किसका नाम है फिलोक्विनोन, किसका नाम है एस्कॉर्बिक एसिड, साथ किसका नाम है एस्कॉर्बिक एसिड, या फिर किसका नाम होता है यहां पर आपका रेटिनॉल, किसका नाम है थायमिन। तो तमाम प्रकार के विटामिन के केमिकल नेम आप सभी की परीक्षाओं में खूब बनते हैं। तो केमिकल नेम से बनने वाले प्रश्न हम पढ़ेंगे, इन पर डिस्कशन भी करेंगे, इनके बारे में बातचीत भी करेंगे। तो अगर हम सभी लोग यहाँ पर बात करते हैं, अगर हम लोग दोस्तों यहाँ पर बात करते हैं किसके बारे में, विटामिन के केमिकल नेम के बारे में, तो इसको मैं आपको सिखाऊंगा एक ट्रिक की सहायता से, बहुत जल्दी आप लोग सीख जाएंगे और यहाँ से बनने वाले हर एक क्वेश्चन पर आप लोग अपना जो है अपनी छाप छोड़ेंगे। दोस्तों देखो, जैसे कि जब कोई घर बनता है दोस्तों, तो घर का बाथरूम बनता है। दोस्तों क्या बनता है, घर का बाथरूम बनता है। ओके, आ, घर का बाथरूम दोस्तों कैसे बनता है, घर बनता है ईंटों से, तो डेफ दोस्त कहेंगे डेफिनेटली जो बाथरूम बनता है, बाथरूम भी बनता है ईंटों से। जब साथियों घर बनता है ईंटों से, तो बाथरूम दोस्तों कैसे बनता है, बाथरूम भी बनता है ईंटों से। क्लियर दोस्तों, बाथरूम बनता है ईंटों से। अब मैं अपने घर पे गया, मेरा घर बन रहा था, मैं अपने घर पे गया तो घर का जो है बाथरूम बन रहा था। मैंने जो मिस्त्री काम करने वाला है उसका नाम डीके है, उसका नाम दोस्तों क्या है, डीके है। तो मैंने डीके से पूछा, अरे डीके बाथरूम का ईंट काफी है? डीके से मैंने पूछा कि अरे डीके बाथरूम का ईंट काफी है? तो डीके मुझसे नाराज है, डीके मुझसे नहीं बोल रहा है। डीके से मैंने फिर से पूछा, अरे डीके बाथरूम का ईंट काफी है? वो फिर से नहीं बोल रहा है। भाई डीके को पेमेंट नहीं मिल पाई है तो वह मुझसे नहीं बोल रहा है। मैंने फिर उससे पूछा, अरे डीके बाथरूम का ईंट काफी है? तब भी वो नहीं बोला। तीन चार बार मैंने उसको बोल, इस तरह से बुलाया, वो लेकिन नहीं बोल रहा है। अब मुझे गुस्सा आई, मैंने गुस्से में जोर से कहा, अरे अरे बाथरूम का।
मैंने जोर से कहा उसको गुस्से में, अरे बाथरूम का। जैसे मैंने गुस्से में इतना कहा तुरंत तो डर गया। वो कह रहा हाँ सर। तो मैंने कहा डी के ईंट काफी है। मैंने कहा अरे बाथरूम का, तुरंत तो डर गया। कहा हाँ सर। तो मैंने उससे प्यार से पूछा कि डी के ईंट काफी है। दोस्तों देखिए यही आपकी ट्रिक है। साथ ही यही क्या दोस्तों आपकी ट्रिक है कि अरे बाथरूम का डी के ईंट काफी है। इस ट्रिक से दोस्तों हम लोग बहुत सारे पॉइंट यहाँ पर हल कर सकते हैं। दोस्तों देखिए लिखा गया यहाँ पर कि अरे डी के, अरे डी के, अरे बाथरूम का डी के ईंट काफी है। लिखा गया अरे बाथरूम का दोस्तों, अरे बाथरूम का डी के ईंट काफी है। साथियों आप जो है इस ट्रिक से बहुत आसानी से यहां पर बनने वाले हर पॉइंट समझ सकते हैं। कहा गया है अरे बाथरूम का डी के ईंट काफी है। देखो यहां पर अरे लिखा गया अरे, अरे से विटामिन ए, आ से विटामिन ए और ए से क्या होता है, रे से होता है रेटिनॉल। तो अरे में लिखा गया आ से विटामिन ए और ए से क्या है, रेटिनॉल होता है। आगे लिखा गया बाथ, देखो बाथ, बाथ, बा से विटामिन बी और था से थायमिन। यहां रूम को आप साइलेंट कर दीजिए, यहां साथियों रूम को आप साइलेंट कर दीजिए। तो दोस्तों लिखा गया बाथ, तो बा से विटामिन बी और था से थायमिन। ओके दोस्तों, आगे देखिए लिखा गया का, अरे बाथरूम का, तो का को हम सी ए या फिर का को हम के ए भी लिखते हैं। तो का को हम सी ए या फिर का को हम के ए भी लिखते हैं। तो यहां दोस्तों हमने लिखा का को सी ए, तो सी से विटामिन सी और ए से क्या बन गया, एस्कॉर्बिक एसिड। दोस्तों यहां देखिए सी से विटामिन सी और दोस्तों ए जो है उसका और ए से विटामिन, दोस्तों ए से हो गया एस्कॉर्बिक एसिड। आगे डी के लिखा गया, डी के, डी के, डी के, तो डी से विटामिन डी और के से कैल्सीफेरॉल, डी से विटामिन डी और के से कैल्सीफेरॉल। फिर लिखा गया ईंट, ईंट, ई से विटामिन ई और ट से टोकोफेरॉल, और फिर लिखा गया काफी है, का से विटामिन के और फी से फिलोक्विनॉन। तो अरे बाथरूम का डी के ईंट काफी है, तो आ, आ से विटामिन ए और ए से रेटिनॉल। बाथरूम रूम, बाथरूम में से रूम हटाओ, बाथ निकालो, बा से विटामिन बी और था से थायमिन, बा से विटामिन बी और था से थायमिन। दोस्तों आगे लिखा गया का, का मतलब सी ए, तो सी से विटामिन सी और ए से एस्कॉर्बिक एसिड। दोस्तों आगे लिखा गया डी के, तो डी से विटामिन डी और के से कैल्सीफेरॉल। आगे ईंट है तो ई से विटामिन ई और टा से टोकोफेरॉल। काफी दोस्तों का से विटामिन के है और फी से फिलोक्विनॉन है। तो आप जो है इसको ऐसे याद कर सकते हैं। बाकी इनकी कमी से कौन-कौन से रोग होते हैं, आइए हम उसकी ट्रिक के बारे में बात कर लें। साथियों आप सब जानते हैं, दोस्तों आप सब जानते हैं कि देखिए दोस्तों, यहाँ देखिए रवि सर हम लोग पढ़ाते हैं हम लोगों को, तो हम लोग पढ़ते हैं उनसे। तो रवि सर देखो सुबह से शाम तक पढ़ा रहे हैं आप लोगों को और वो थक गए हैं। लड़के बोल रहे हैं कि रवि सर नहीं थके हैं, लड़कियां बोल रही हैं रवि सर नहीं थके हैं, और लड़के बोल रहे हैं रवि सर थक गए हैं। तो लड़के बोल रहे हैं रवि सर थक गए अब नहीं पढ़ाएंगे, लेकिन लड़कियां बोल रही रवि सर नहीं थके हैं पढ़ाएंगे। देखो तो लड़कियां बोली रवि सर नहीं थके हैं। देखो र वी स र नहीं थके हैं, तो र वी स र नहीं थके हैं, तो रा से रतौंधी, विटामिन ए रेटिनॉल कमी से रतौंधी, और विटामिन बी थायमिन, और यहाँ पे ब आ रहा है रवि में ब आ रहा है तो ब से बेरी बेरी, साथियों ब से होगा बेरी बेरी। अब देखो यहाँ पर स आया है, स से होता है स्कर्वी रोग, स से स्कर्वी होता दोस्तों। इसके बाद देखो आगे, आगे र है तो विटामिन डी है, कैल्सीफेरोल है, और रा से क्या है रिकेट्स, और इसकी दोस्तों रिकेट होता है। आगे देखिए लिखा गया विटामिन ए है, विटामिन ए, विटामिन ई दोस्तों है टोकोफेरॉल, और कमी इसका नपुंसकता और बांझपन होती है काफी। विटामिन के फिलोक्विनोन, और थके हैं, थके मतलब थक्का मतलब क्लॉटिंग, तो थक्का नहीं बनता है, ठीक है, तो थक्का नहीं बनता है। तो कहेंगे देखिए यहां पर तमाम विटामिन है, उनके केमिकल नेम्स है, उनके कमी से होने वाले रोग है। अब आगे देखिए, आगे है खोजकर्ता, विटामिन ए की और बी की खोज किया मैकुलन ने, विटामिन सी और सी खोज किया होलकट ने, और डी खोज किया हॉपकिंस ने। विटामिन ई दोस्तों, ई खोजा इवांस ने, और काफी दोस्तों यहाँ जो फिलोक्विनोन है विटामिन के है, इसकी खोज डैम और डेजी ने किया हुआ है। ओके, अब साथियों विटामिन जो बी होता है ना, बी, वो कॉम्प्लेक्स अवस्था में होता है। तो विटामिन बी जो है कॉम्प्लेक्स फॉर्म में रहता है, इसलिए विटामिन बी के बारे में चर्चा हम लोगों को करनी पड़ेगी। जैसे विटामिन देखिए आप लोग बी वन है, बी टू है, बी थ्री है, बी फाइव है, बी सिक्स है, बी सेवन और बी ट्वेल्व है। यहां देखो बी नाइन भी होती है फॉलिक अम्ल। यहां तमाम विटामिन है, तमाम विटामिन में से हम सभी को इसके बारे में पूरी बातचीत करनी है। अगर इन पूरी विटामिन की मैं चर्चा करूं आप लोगों से तो दोस्तों आप यहां पर समझ सकते हो, जितनी भी विटामिन यहां पर देख रहे हो आप लोग, इन सबको याद करने के लिए मैंने एक ट्रिक निकाली है। ट्रिक क्या है? रवि ने नई पैंट पाई बस में। किसने पाई? रवि ने। तो रवि ने नई पैंट पाई बस में, किसने? रवि ने दोस्तों। तो रवि ने नई पैंट पाई बस में। अब देखो यहां पर आपने थायमिन पहले पढ़ लिया तो इसको आप पढ़ने की आवश्यकता नहीं है।
हमारी ट्रिक दोस्तों शुरुआत की, हमारी जो ट्रिक है वो स्टार्ट होगी विटामिन बी टू से, क्योंकि बी वन हमने पढ़ लिया है इसके पहले वाली ट्रिक में दोस्तों। यहाँ देखिए, तो यहाँ हमने बी वन पढ़ लिया था थायमिन को, और यहाँ देखो बी वन है ये, और अब हम बी वन को छोड़ करके, अब हम बी वन को छोड़ करके अपनी ट्रिक को आगे हम पढ़ेंगे, आगे हम इसके बारे में समझेंगे। तो सभी लोग ध्यान से मेरी बात को सुनिए। लिखा है रवि ने नई पैंट पाई बस में, तो जहां विटामिन बी टू है उसके सामने आएगा रवि ने साइल, दोस्तों नई है, नई से नियासिन। विटामिन बी फाइव जो दोस्तों वहां पर आएगा पैंट, विटामिन बी सिक्स आएगा पाई और ब स में। तो देखो विटामिन बी वन पढ़ चुके आप लोग। विटामिन बी टू रवि है दोस्तों, रवि से राइबोफ्लेविन। विटामिन बी टू है दोस्तों क्या होता है, राइबोफ्लेविन होता है, और कमी से किलोसिस। किलोसिस एक ऐसी बीमारी है जिसमें होंठ, जिसमें होंठ और जीभ फट जाती है। आगे विटामिन बी थ्री है, नई से नियासिन है, नियासिन की कमी से होता है पेलाग्रा। पेलाग्रा एक ऐसी बीमारी होती है जिसमें त्वचा फट जाती है, त्वचा रोग होता है। विटामिन बी फाइव है पैंटोथेनिक अम्ल, पैंट आया तो पैंटोथेनिक अम्ल, त्वचा का फटना, बाल का, बाल का सफेद होना दोस्तों ऐसा होता है। आगे देखिए बी सिक्स है, बी सिक्स है दोस्तों पाई, और पाई से पायरिडॉक्सिन है, एनीमिया होता है, याददाश्त कमजोर होती है, मांसपेशियों में ऐंठन होता है। विटामिन बी सेवन है ब, तो बा से है बायोटीन, कमी से होता है पांडु रोग। पांडु रोग एक ऐसा रोग होता है ना, पांडु रोग एक ऐसी बीमारी होती है जिसमें त्वचा के सारे अंग जो है पीले पड़ जाते हैं, उसको बोलते हैं पांडु रोग। साथियों आगे देखिए सा है तो सा से होता है साइनोकोबालामिन, और साइनोकोबालामिन की कमी से घातक जो है दोस्तों, घातक एनीमिया होता है। विटामिन बी नाइन छूटा हुआ है साथियों, इसको हम कहते हैं फॉलिक एसिड। दोस्तों ये होता है फॉलिक एसिड, और यह जो है आयरन की डिफिशियंसी को, साथ आयरन की कमी को पूरा करता है दोस्तों। जो आयरन कम होता है हमारी बॉडी के अंदर, उस, उसकी कमी को पूरा करता है। कौन? यह है फॉलिक एसिड। और फॉलिक एसिड ऐसा विटामिन है जो गर्भावस्था में भ्रूण के डेवलपमेंट में भी हेल्प करता है। ओके, अब देखिए तो साथियों हमने ट्रिक के द्वारा ये पढ़ लिया, यानी कि जो मेन विटामिन थे इनकी कमी से कौन-कौन से रोग हो सकते हैं और इनकी खोज किसने की है, किसने खोजा है इन सारी विटामिन्स को। अब देखिए हमें कुछ विटामिन्स पढ़नी है, जैसे विटामिन, अ, जो आपका वसा में घुलनशील मतलब फैट सोल्यूबल और वाटर सोल्यूबल, इनको भी पढ़ना है हम सभी को। तो दोस्तों हम लोग, हमको इनको भी पढ़ना है। तो आप देखिए आगे, तो सबसे पहले हम आगे बढ़ेंगे और बात दोस्तों करेंगे हम लोग विटामिन, अ, विटामिन ए के बारे में। तो विटामिन ए के बारे में जितने भी प्रश्न बन सकते हैं सारे प्रश्नों पर विस्तृत व्याख्या करेंगे हम सभी लोग। अगर हम विटामिन वसा में घुलनशील विटामिन जो है ए डी ई के की बात करी जाए अगर यहां पर, तो सबसे पहला उसमें ए आता है, विटामिन ए। अगर विटामिन ए पर चर्चा करूं तो विटामिन ए ऐसा विटामिन है जिसका जिसकी खोज किया था मैकुलन साहब ने, ये आपने पहले पॉइंट पढ़ लिया है। तो इसकी साथियों खोज किया था मैकुलन महोदय ने, और इसका केमिकल नेम क्या है दोस्तों? रेटिनॉल है। क्या है? रेटिनॉल दोस्तों। और रेटिनॉल की हेल्प से हमारी आंखों के अंदर रेटिनिन बनता है। विटामिन ए की कमी से अगर देखा जाए तो साथियों यहां पर अगर आप देखेंगे तो नाइट ब्लाइंडनेस होता है, रतौंधी। दरअसल साथियों हमारी आंखों के अंदर एक रॉड सेल होती है, वह रॉड सेल से निर्मित होता है रोडोप्सिन। जब रॉड सेल्स में कमी आती, रोडोप्सिन नहीं बनता है, जिसके कारण हम लोग रात में सही से देख नहीं पाते। इसको हम कहते हैं नाइट ब्लाइंडनेस, इसको हम कहते हैं रतौंधी। तो रतौंधी साथियों होती है और जीरोफ्थैल्मिया होती है, सल्की भवन, जिसमें आंखों के जो दोस्तों कार्निया होती है वो लाल हो जाती है। आगे देखिए क्या आगे होता है, त्वचा रोग, स्किन डिजीज, इन्फेक्शन हो जाता है। ओके, आगे है क्या हम खाएं कि समस्या हमको ये सब ना हो। तो सब लोग ध्यान से देखिए, गाजर विटामिन का सर्वोत्तम ये जो है सोर्स है, मतलब सबसे परफेक्ट सोर्स है इसका। गाजर है आम, पपीता, मछली के यकृत का तेल, दूध, मक्खन, अंडा, जिगर और सब्जियां। अब यहां पर देखो कुछ शब्द आपको जानने पड़ेंगे। लिखा है जिगर, तो जिगर का मतलब होता है लीवर। नहीं, आप लोग हमेशा कंफ्यूज रहेंगे कि जिगर मतलब क्या होता है। अगर खोजेंगे आप लोग इसको गूगल पर ना, तो जिगर मूवी आ जाएगी। तो गाजर है, आम है, पपीता है, मछली के लीवर का दोस्तों ऑयल है, या फिर दूध है, मक्खन है, अंडा, जिगर, सब्जियां, इन सबको खाने से हम विटामिन ए की पूर्ति कर सकते हैं। आखिर क्या-क्या इसका स्रोत, मतलब इसकी क्या विशेषताएं होती हैं साथियों? पहला पॉइंट हम यही कहते हैं कि यह ऐसा विटामिन है जो संक्रमण रोधी, साथियों क्या है ये? ये संक्रमण रोधी विटामिन है। तो विटामिन, विटामिन ए को हम एंटी इन्फेक्शियस दोस्तों कहते हैं। तो इसको हम क्यों कहते हैं एंटी इन्फेक्शियस साथियों? क्योंकि यह ऐसा विटामिन होता है, यह दोस्तों ऐसा विटामिन होता है जो इन्फेक्शन को रोकता है, हमारी आंखों को, त्वचा को संक्रमित होने से दोस्तों रोकता है। कौन? Vitamin A. इसका सिंथेसिस हमारे लीवर के अंदर होता है, इकट्ठा होता है। और गोल्डन राइस जो एक राइस की वैरायटी है, ये राइस की वैरायटी जो गोल्डन राइस के नाम से आती है, उस वैरायटी को डेवलप किया गया दोस्तों इसी के लिए। आगे दोस्तों आगे विटामिन डी है, ए के बाद डी आता है, ए डी ई के। तो यहाँ जो विटामिन डी है उसकी खोज किया है हॉपकिन महोदय ने। विटामिन डी दोस्तों हॉपकिन ने खोजा हुआ है। और अगर विटामिन डी की मैं आप सभी से बातचीत करूं तो विटामिन डी दोस्तों खोजा है हॉपकिन साहब ने। और विटामिन डी के बारे में हम कह सकते हैं कि विटामिन डी ऐसा विटामिन है, विटामिन डी ऐसा विटामिन है जिसको हम हार्मोन की संज्ञा देते हैं। दोस्तों पहले इसके बारे में पूरी बात समझ लीजिए आप सभी लोग। विटामिन डी की का केमिकल नेम होता है कैल्सीफेरॉल। कैल्सीफेरॉल, अगर कैल्सीफेरॉल की बात करूं तो कैल्सीफेरॉल मतलब देखो कैल्शियम से नाम इसका मिलता जुलता है और कैल्शियम हमारी हड्डियों के अंदर हड्डियों को मजबूत करता है, हड्डियों का निर्माण करता है। तो इसका मतलब ये हो गया कि नाम में कैल्शियम है, इसका मतलब ये हड्डियों के लिए उपयोगी होगा। एग्जैक्टली ये सही बात है। तो ये हड्डी, इसकी कमी से हड्डी रोग होता है दोस्तों। क्या होता है तो उस कमी से इसके हड्डी रोग होता है। कौन सा? रिकेट्स और ऑस्टियोमलेशिया। दोस्तों रिकेट्स जो है ये बच्चों में होने वाला एक घातक दोस्तों रोग होता है और ऑस्टियोमलेशिया, ऑस्टियोमलेशिया भी बच्चों में होती है लेकिन बड़ों में भी होती है। इसमें देखेंगे ना तो जो हड्डियां होती हैं वो पहली बात तो पतली होती है, बहुत थिन होती है। हड्डियां पतली होने के साथ साथ बिल्कुल धनुष के आकार की मुड़ जाती हैं, एकदम टेढ़ी मेढ़ी होती है भाई। किसमें? रिकेट्स में। तो रिकेट्स और ऑस्टियोमलेशिया दो प्रकार का सूखा रोग इसको बोल सकते हो आप, इसको आप हड्डी रोग बोल सकते हो दोस्तों, ऐसा कह सकते हो। अब इसके बाद देखिए कहाँ हम कहाँ रहे, क्या खाएं कि हमको विटामिन डी कमी ना हो। देखो भाई सबसे पहले सूर्य का प्रकाश दोस्तों, इसको हम कहते हैं साथियों, इसको हम कहते हैं सनशाइन विटामिन। तो यहां देखो सूर्य के प्रकाश में, सूर्य के प्रकाश में यह विटामिन बहुत तेजी से बनता है। अब आप ये मत समझिएगा कि सूर्य के प्रकाश में विटामिन ये होता है, नहीं, बल्कि जब हम प्रकाश में जाते हैं ना, तो सूर्य के प्रकाश में जब हम लोग होते हैं तो उस दौरान साथ ही जब हम सूर्य के प्रकाश में होते हैं तो उस दौरान क्या होता है, उस दौरान हमारे त्वचा में जब हमारी स्किन पर प्रकाश आता है तो हमारी त्वचा के अंदर एक कोलेस्ट्रॉल होता है, उसका नाम, उसका, उसका नाम है एर्गोस्टेरॉल। तो जैसे ही प्रकाश हमारी स्किन पर आएगा तो स्किन में उपस्थित एर्गोस्टेरॉल सक्रिय होता है और एर्गोस्टेरॉल सक्रिय होकर के विटामिन, विटामिन डी यानी कैल्सीफेरॉल, अर्गोकैल्सीफेरॉल और कोलीकैल्सीफेरॉल, इन सबको एक्टिव कर देता है। साथियों, इसी को हम कहते हैं कि ऐसे विटामिन डी बनता है। तो सूर्य का प्रकाश है, मछली के का लीवर है, है ना, मक्खन और अंडे। यहां पर जो विटामिन डी है किसी सब्जी के अंदर नहीं देखा गया है। अब इसकी क्या विशेषता है, इसको हम कहते हैं सनशाइन विटामिन। दोस्तों, इसको हम कहते हैं धूप का विटामिन और इसी को हम कहते हैं हार्मोन विटामिन। तो धूप का विटामिन क्यों कहते हैं भाई? क्योंकि धूप में रहने से ये विटामिन हमारी बॉडी के अंदर बनता है। इसके बाद हार्मोन विटामिन, तो इसको हम हार्मोन क्यों कहते हैं? क्योंकि भाई देखो, जिस प्रकार से हार्मोन का प्रभाव बहुत तेजी से पड़ता है शरीर पर, उसी प्रकार विटामिन डी का प्रभाव बहुत तेजी से पड़ता है, तो इसको हम हार्मोन विटामिन कहते हैं। दोस्तों आगे क्या है, सबसे तेज बनने वाला विटामिन। अगर देखा जाए तो विटामिन डी ऐसा विटामिन है जो हमारी बॉडी में सबसे तेज बनता है। साथियों आगे देखिए, आगे है सब्जियों में नहीं होती, ये किसी दोस्तों सब्जी में नहीं पाई जाती है। आगे देखिए, आगे दांत और हड्डी के निर्माण में सहायक है, कैल्शियम और फास्फोरस के सिंथेसिस में भी ये हेल्प करती है। ओके, तो ये रहा विटामिन आपका विटामिन डी है। दोस्तों आगे विटामिन ई है, तो विटामिन ई खोजा है इवांस महोदय ने और इसका केमिकल नेम है टोकोफेरॉल। साथियों विटामिन ई खोजा है इवांस ने और इसका केमिकल नेम है टोकोफेरॉल। और अगर मैं आप सभी से विटामिन ई पर बातचीत करूं तो विटामिन ई ऐसा विटामिन है जिसकी कमी से दो समस्याएं होती हैं, महिलाओं में बांझपन और पुरुषों में नपुंसकता। क्योंकि यह ऐसा विटामिन है जो प्रजनन ग्रंथियों को मजबूत करता है, जो रिप्रोडक्टिव ग्लैंड्स होती है हमारी बॉडी के अंदर उनको मजबूत करता है, उनको हेल्दी करता है। और अगर साथियों ये नहीं होता तो ऐसी प्रॉब्लम होती है। देखो और साथियों क्या होता है, और जो है त्वचा रोग, हमारी स्किन के अंदर भी डार्कनेस आती विटामिन ई की कमी से। अगर विटामिन ई साथियों कम है तो क्या होता है, त्वचा हमारी डार्क रहती है। कहते हैं कि क्या हम खाएं कि हमको विटामिन ई अच्छे से मिले, पूरा भरपूर मिले, बढ़िया से मिले। देखो तो यहां कहेंगे वसा, मतलब कोई भी फैट है, घी वगैरह खाइए, तेल है, घी है, सोयाबीन है, अंडे की जर्दी, अंडे का जो पीला भाग होता है, और, और स्प्राउट। साथियों यहां पर जो स्प्राउट है मतलब अंकुरित अनाज, उसको खा सकते हैं। और यहां पर कहेंगे अनाजों की भूसी, यानी कि अनाजों के छिलके, जो अनाजों के छिलके होते हैं ना, अनाजों के छिलकों में पर्याप्त मात्रा में दोस्तों, पर्याप्त मात्रा में विटामिन ई पाई जाती है। साथियों कहते हैं कि अंडों के छिलके में पर्याप्त मात्रा में विटामिन ई पाई जाती है। इस चीज को आप अच्छे से जानते रहें। दोस्तों आगे बढ़ जाते हैं, यहां देखिए विटामिन के है। तो विटामिन के के बारे में अगर बातचीत करूं मैं आप सभी से, विटामिन के ऐसा विटामिन है जिसको हम फिलोक्विनोन साथियों या फिर इसी को हम नेफ्थाक्विनोन कहते हैं दोस्तों, नेफ्था क्विनोन कहेंगे। तो फिलोक्विनोन कहेंगे तो या इसको नेफ्थाक्विनोन कहेंगे, नेफ्थाक्विनोन। और अगर बात करें आप सभी से हम विटामिन के के बारे में ना, तो देखो ये हमारी बॉडी के अंदर प्रोथ्रोम्बिन है, हमारे लीवर में बनता है, उस प्रोथ्रोम्बिन के सिंथेसिस में उसको इकट्ठा करने में हेल्प करता है विटामिन के। दोस्तों विटामिन के अगर कम हो जाता है ना तो बॉडी के अंदर ब्लड क्लॉट नहीं करता है। यहां पर ध्यान देना सभी लोग, कहते साथियों यहां पर कि जैसे अगर ये कम हो जाए तो बॉडी ब्लड क्लॉट नहीं करता। मैंने कितनी बार आप सभी से कहा है कि ब्लड क्लॉटिंग एजेंट विटामिन के के साथ साथ कैल्शियम आयंस भी होते हैं, थ्रोम्बोप्लास्टीन है, थ्रोम्बिन है, प्रोथ्रोम्बिन है, फाइब्रिनोजेन है, फाइब्रिन है, प्लेटलेट है, कैल्शियम आयंस, विटामिन के है, ये सभी क्या है, क्लॉटिंग एजेंट है। ये सभी ब्लड को क्लॉट कराने में हेल्प करते हैं दोस्तों। आगे देखिए क्या हम खाएं कि दिक्कत ना हो, अंडे खा सकते हैं, लीवर खाइए, गोभी खाइए, टमाटर खाइए, सोयाबीन खाइए, हरी पत्ते वाली सब्जियां, इन सभी के अंदर पर्याप्त मात्रा होता है। आगे दोस्तों आगे है दोस्तों, आगे है हमारा विशेषता इसकी, तो यह हमारे लीवर में प्रोथ्रोम्बिन को इकट्ठा करता है, इसका सिंथेसिस करता है विटामिन के। दोस्तों आगे बढ़ेंगे तो विटामिन देखिए बी वन है और बी टू है। ये ऐसे विटामिन हैं जो वाटर में घुल जाते हैं, जो वाटर सोल्यूबल होते हैं। साथियों अगर हम इन विटामिन की बात करें तो जो विटामिन बी वन होता है इसका केमिकल नेम है थायमिन। आपने इसको पहले दोस्तों पढ़ लिया है। तो विटामिन बी वन का केमिकल नेम है थायमिन, और इसकी कमी से क्या होता है, इसकी कमी से बेरी बेरी एक रोग होता है। देखो बेरी बेरी को हम कुपोषण भी कहते हैं और यह एक सूखा रोग है। अगर साथियों बात करें हम बेरी बेरी की, तो बेरी बेरी मैक्सिमम देखा गया है छोटे बच्चों में। तो जब बच्चों में विटामिन बी वन कम होता है तो उनका डेवलपमेंट, बॉडी डेवलपमेंट सही से नहीं हो पाता है। तो यहां पर समझो आप लोग कि यहां दोस्तों कुपोषण इसकी श्रेणी में आता है। क्या हम खाएं कि हमको ये मतलब मिलता रहे, तो अनाज आप खाइए, जितने भी दोस्तों अनाज होते हैं अनाज खाइए आप, सोयाबीन खाइए, अंडे खाइए, मांस खाइए। और सबसे बड़ी बात यह है कि पॉलिश किया हुआ चावल, दोस्तों कह रहे हैं कि पॉलिश किया हुआ चावल ना खाइए, पॉलिश हुआ चावल अगर आप खाओगे तो पालिश हुआ चावल खाने से डेफिनेटली बस इतना कहूंगा आप सभी से कि विटामिन, विटामिन, अ, बी वन क्या होती है, नष्ट हो जाती है साथियों, है ना। और देखो इन, इसको हम कहते हैं एंटी न्यूरिटिक साथियों, मतलब शोथरोधी। हमारी मस्तिष्क में कोई भी दोस्तों अगर गांठ है तो उसको नहीं बन देगी। कहते हैं चावल धुलने पर नष्ट। अगर हम साथी चावल को धुल कर खाएंगे ना, तो चावल धुलकर खाएंगे तो तब भी ये विटामिन निकल जाता है। तो क्या आइडिया है, चावल को धुल के नहीं खाना है, धुल के ही खाना है, बाकी जो और सोर्सेज हैं उनसे प्राप्त कर लेना है। आगे है B two, riboflavin chemical name इसका है। तो राइबोफ्लेविन इसका केमिकल नेम है बी टू का, और इसकी कमी से होता है किलोसिस। साथियों किलोसिस देखिए एक बहुत ही खतरनाक बीमारी होती है, पूरी जीभ फट जाती है। मतलब ये मत समझो किलोसिस में बस कि हल्का फुल्का नहीं, पूरी जीभ फट जाती है, पूरी त्वचा फट जाती है, पूरे यहाँ पे दोस्तों यहाँ फट जाता है, यहाँ पर जब किसी को किलोसिस होता है। और किलोसिस ये मत समझो कि जब ठंडी के मौसम आता है, गर्मी का मौसम आता है, जब लू चलती है तो फटता है होठ, नहीं, जब लू चलती है तो होठ फटता है वो अलग मैटर है, लेकिन जो अभी फटेगा ना इसकी कमी से वो अलग मैटर है। जो इसकी कमी से फटता है होठ वो हमेशा फटता रहता है। आगे दोस्तों, आगे देखिए दिया है क्या हम खा सकते हैं। पनीर खाइए, यानी गुड सोर्स ऑफ फैट, पनीर है, कार, अ, अंडे है, ईस्ट मतलब ये होता है ईस्ट मतलब दोस्तों खमीर वगैरह, दूध खाइए, लीवर खाइए, हरी पत्ते वाली सब्जियां खाइए, तो आप इस व्याधि से आपको मुक्ति मिल सकती है। आगे vitamin B three, vitamin B three chemical दोस्तों क्या है, नियासिन है। तो विटामिन बी थ्री है और इसका केमिकल नेम नियासिन है। कमी से होता है पेलाग्रा, पेलाग्रा भी एक त्वचा रोग है, इसको चर्मगाह, त्वचा का प्रदाह रोग या इसको हम चर्म रोग भी कहते हैं। देखो अंडे, अंडे हैं, अंडे हैं, जिगर है, दूध है, मांस है, मूंगफली, टमाटर, इनको अगर हम खाएंगे ना तो हमें कभी भी, हमें कभी भी, कब दोस्तों, हमें कभी भी ये समस्या नहीं होगी। दोस्तों आगे देखिए विटामिन बी फाइव है, तो pantothenic acid, vitamin B five दोस्तों क्या है, पेंटोथेनिक अम्ल है। कहते हैं कि साथियों पेंटोथेनिक अम्ल अगर विटामिन बी फाइव है तो इसकी कमी से क्या होता है दोस्तों, बालों का सफेद, दोस्तों क्या होता है, बालों का सफेद होना। तो साथियों बाल सफेद होते हैं और बाल गिर जाते हैं, दोनों प्रॉब्लम्स होती हैं। इसका सोर्स क्या है, तो साथियों इसका सोर्स है ईस्ट, मशरूम, मांस, जिगर, अंडे, मछली, मटर, सूखे फल। तो ये सभी इसका सोर्स होता है। क्या क्या, ईस्ट है, मशरूम है, मांस है, जिगर, अंडे, मछली, दोस्तों ये सब होते हैं इसके सोर्सेस। अब देखिए अगर बात करें आगे आप सभी से तो विटामिन बी सिक्स दोस्तों है, जिसको हम कहते हैं पायरिडॉक्सिन। अगर हम आप सभी से विटामिन, अ, बी सिक्स की बात करें तो केमिकल नेम है पायरिडॉक्सिन। विटामिन सी के अभाव में ब्लड की, दोस्तों विटामिन बी सिक्स के अभाव में ब्लड की कमी होती है, हीमोग्लोबिन घट जाता है, तो इसको हम कहते हैं रक्ताल्पता। मांसपेशियों में बहुत ऐंठन होती है, और चर्म रोग दोस्तों, मांसपेशियां अकड़ जाएगी, कहीं हाथ की, कहीं पांव, तो कहीं कहाँ की। क्या खाएंगे? तो दूध है, ईस्ट है, अनाज, मांस और लीवर दोस्तों, है ना। इसके बाद याद, इसको हम कहते हैं याददाश्त बढ़ाने वाला विटामिन। ये ऐसा विटामिन है जिसकी कमी से सपने हमको लंबे समय तक याद नहीं रहते, हमने सपना क्या देखा हम भूल जाते हैं। आगे विटामिन बी सेवन है, इसको हम कहते हैं विटामिन एच, तो इसी को हम विटामिन एच भी कहते हैं, साथ ही इसको बी सेवन कहते हैं। और केमिकल नेम इसका है बायोटीन। कमी से होता है पांडु रोग। पांडु रोग ऐसा रोग है ना जिसमें बॉडी के अंग पीले पड़ जाते हैं दोस्तों। आगे देखिए, मांस, गेहूं, अंडा, जिगर, मूंगफली, चॉकलेट, फल और सब्जियां, अगर ये सब हम खाएंगे तो इसकी हम कमी को पूरा कर सकते हैं। आगे दोस्तों विटामिन बी नाइन है। विटामिन बी नाइन देखिए ऐसा विटामिन होता है, अगर देखा जाए तो कहेंगे इसकी कमी दोस्तों, इसको जो है फॉलिक एसिड कहते हैं, है ना। फॉलिक एसिड कमी से क्या होता है, रक्ताल्पता और वृद्धि अवरुद्ध। देखो जब भी गर्भावस्था में की स्थिति होती है प्रेग्नेंट फीमेल के अंदर, हमेशा उसको फॉलिक एसिड देते हैं ताकि जो भ्रूण है उसका डेवलपमेंट अच्छे से हो सके और उस महिला के अंदर ब्लड की कमी ना हो। कैसे मिलता है ये? लीवर, ये भाई लीवर बहुत जरूरी खाना, लीवर, सोयाबीन, हरी सब्जियां और ईस्ट, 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 ये ईस्ट, ओके। आगे विटामिन बी ट्वेल्व है, तो विटामिन बी ट्वेल्व है, साइनोकोबालामिन इसका केमिकल नेम है, साइनोकोबालामिन। रोग क्या है? घातक एनीमिया, मतलब डेंजरस एनीमिया, रक्त की भारी कमी। स्रोत क्या है? मांस है, मछली है, जिगर, अंडा, दूध है। और इसी विटामिन में कोबाल्ट होती है साथियों, इसी में क्या होता है, कोबाल्ट धातु पाई जाती है, ध्यान देना। देखो एन में क्या दोस्तों, एन विटामिन सी है। और अगर हम विटामिन सी पर बात करें आप लोगों से, तो विटामिन सी दोस्तों क्या है, कहते हैं एस्कॉर्बिक अम्ल। दोस्तों इसको हम बोलते हैं एस्कॉर्बिक अम्ल, विटामिन सी, है ना। और कमी से होता है स्कर्वी। देखो स्कर्वी प्रायः उसमें होती है जो ताजी सब्जियां वगैरह नहीं खाते हैं, जैसे आर्मी के लोग। स्कर्वी ऐसी बीमारी है जिसमें दांतों से क्या होता है, दांतों से पस, जो दांत होते हैं ना, इसका प्रभाव होता है गम्स पे, मसूड़ों पर। तो मसूड़ों से पस निकलता है, ब्लड निकलता है, दर्द होता है, एक दुर्गंध आती है मुंह से, जैसे पायरिया में होती है। खोज किया था होलकट ने। दोस्तों क्या हम खाएंगे कि हमको यह रोग ना हो? तो आंवला खाएं, नींबू खाएं, पत्ते वाली सब्जियां खाएं, हरी मिर्च खाएं, टमाटर खाएं, चीकू और आलू खाएं। इन सब के सेवन से दिक्कतें दोस्तों नहीं होती हैं। अब देखिए आगे कहते हैं कि आखिर इसका सोर्स, दोस्तों आखिर तो कहते हैं कि इसके क्या क्या इसकी विशेषताएं हैं। तो हमेशा विटामिन सी ऐसा विटामिन है ना, अगर गर्म करोगे आप तो ये अपने आप दोस्तों क्या होगा, खत्म हो जाता है। तो गर्म करने पर नष्ट होता है, सब्जियां काट कर धुलने पर नष्ट, दूध में यह दोस्तों क्या है, नहीं होता है, घाव भरने में सहायक है, मानव मूत्र में होता है और खट्टों खट्टे फलों में तो ये बहुत होता है। खट्टे फलों क्या है, खट्टे फलों में यह बहुतायत पाया जाता है।
देखिए दोस्तों, कहते हैं यहां पर एक पॉइंट और, आखिर ऐसे कौन कौन से विटामिन है जो एंटीऑक्सीडेंट है, जिनका ऑक्सीकरण नहीं होता है। साथियों, जिनका ऑक्सीकरण नहीं होता है, एंटीऑक्सीडेंट कौन कौन से होंगे? यहां देखो ए है, सी है और ई है। विटामिन ए, सी और ई है, ये एंटीऑक्सीडेंट कहलाता है। देखो यहां पर अभी तक साथियों, अभी तक क्या हुआ, आपका जो बायो का पोर्शन था वो हम लोगों ने तो क्या कर दिया है, समाप्त कर दिया है। अब क्लासेस आपकी शुरू होगी तो हम लोग सीधे भौतिक विज्ञान पर चर्चा करेंगे। तो बायो का पोर्शन आप सभी का फिनिश हो चुका है, समाप्त हो चुका है। अब हम लोग आगे जब दोस्तों मिलेंगे तो बात करेंगे सीधे अब भौतिकी विज्ञान, भौतिक विज्ञान के बारे में। बायोलॉजी से जितने पॉइंट हो सकते थे आपके लिए परीक्षा उपयोगी, हमने सारे पॉइंट डिस्कस कर लिए हैं। तो आप सभी लोग अच्छे से नोट्स तैयार कर चुके होंगे अपना। देखो यहाँ पर जीएस जो है वो मेन सब्जेक्ट रहेगा, इसीलिए पूरी ईमानदारी से आप लोग पढ़िएगा। चलिए दोस्तों, मिलेंगे अगली क्लास में और डिस्कशन करेंगे एक नए टॉपिक के बारे में। तो आप सभी को फिर से धन्यवाद। जय हिंद।